सप्ताह तक स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह मनाया जा रहा है। Ranchi सबसे व्यस्त और भीड़भाड़ रहने वाले Ranchi में जो इलाका है काफी ज्यादा व्यस्त रहता है, भीड़भाड़ भी काफी होती है। चर्च मार्केट की बात करेंगे, चर्च कॉम्प्लेक्स की, तो वहां पर भी सन्नाटा पसरा हुआ है। यहाँ का हाल बता रहे सहयोगी हंसनी।
और कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या बढ़ती जा रही है और यही वजह है कि राज्य सरकार ने आज से लेकर 29 अप्रैल तक जो है एक मिनी लॉकडाउन किया है और शहरों की जो सड़कें हैं वो सूनी है। इस वक्त हम पहुंचे हैं जीएल चर्च कॉम्प्लेक्स में और जीएल चर्च कॉम्प्लेक्स में यहाँ लिखा भी है due to lockdown store will remain close till 29 April. तो ये और सभी दुकानों में जो है ताले लटके हैं और एक सन्नाटा जरूर पसरा है और ये सन्नाटा यही बता रहा है कि लोग अपने अपने घरों में हैं क्योंकि कोरोना का चेन ब्रेक करना है। तो यही वजह है तमाम जो दुकानें हैं ये आप देख सकते हैं, यहाँ से लंबी दूर तक जो है आप देख सकते हैं सभी दुकानों में ताले लटके हैं और ये ताला यही बता रहा है कि हमें भी अपने घरों में कैद रहना है, बहुत ज़रूरी है, तभी आप निकलें, अन्यथा आप घरों में रहें, परि-, अपने परिवार के साथ समय दें। चर्च में तमाम जो दुकानें हैं वो बंद हैं और जितने जो यहाँ कर्मचारी काम करते हैं सभी अपने अपने घरों में हैं। News11 Bharat के लिए कैमरामैन अविदास के साथ अंजनी कुमार, Ranchi.
तो Jharkhand में कोरोना संक्रमण का के चेन को तोड़ने के लिए स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह अभियान चलाया जा रहा है, जिसमें अनावश्यक रूप से बाहर निकलने पर प्रतिबंध लगाया गया है। वहीं सिमडेगा में इसका असर देखने को मिल रहा है। इसके साथ साथ जगह जगह पर पुलिस बल को तैनात किया गया है। तो ये सिमडेगा की तस्वीर, जहां पर चप्पे चप्पे पर पुलिस बल की तैनाती की गई है। मिनी लॉकडाउन के तहत सरकारी गाइडलाइंस का पूरी तरीके से पालन हो सके, इस बात को ध्यान में रखते हुए प्रशासन एक्टिव मोड में है और जगह जगह चौक चौराहों पर आप देख सकते हैं सिमडेगा में पुलिस बल की तैनाती की गई है। अनावश्यक घरों से बाहर निकलने वाले लोगों से पुलिस पूछताछ कर रही है, कड़ाई से पूछताछ की जा रही है।
तो सिमडेगा टाउन की हम बात करेंगे तो यहाँ पर मिनी लॉकडाउन के तहत सन्नाटा पसरा नजर आया। हालांकि इस दौरान कुछ लोग कहीं ना कहीं गाइडलाइंस का पालन करते हुए नहीं देखे जा रहे, जो कि एक बड़ी लापरवाही है और निश्चित तौर पर प्रशासन सख्त रुख अपनाएगा। सुरक्षा सप्ताह।